Hey guys, welcome back to my channel और आज की वीडियो है एक पिक अ कार्ड रीडिंग जिसमें हम जानेंगे कि आपकी ओवराल परस्नालिटी कैसी है और इसी क्या चीज है, क्या आदते हैं या ऐसी क्यों सी लोग हैं या फिर ऐसी कौन सी चीजे हैं जो आपको successful होने से रोक रही हैं ऐसी कौन सी चीजे हैं जो hurdles create कर रही हैं, obstacles create कर रही हैं चाहे वो आपकी आदते हो सकती हैं या फिर आपके आसपास के लोग हो सकते हैं या फिर कुछ भी ऐसी चीज जो negative कर्मा जो है वो create कर रही है और आज की वीडियो में हम जानेंगे कि actually आप ऐसा क्या काम करो जिससे आपके किस्मत के दर्वा से जो है न वो खुल जाए जिससे आपको वो financial success, वो dream, happiness, health, mental health, positivity, love, relationship इन सब में आपको सफलता मिले, वो जो सारी चीजे आप चाहते हो, वो सारी चीजे आप manifest कर पाओ ऐसी क्या चीजे हैं वो आप करो तो आज की वीडियो में हम जानेंगे यहाँ पर मैंने चार पाइल्स बना हैं, ग्रुप नमबर वन, sea turtle, ग्रुप नमबर टू, whale, ग्रुप नमबर थ्री, tiger और ग्रुप नमबर फोर, goldfish तो आप थोड़ी देर इन कार्ट को देखिए और अपनी life के बारे में सोचिए और उसके बाद आप एक कार्ट जो है, वो पिक करिए और उसके बाद स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग ग्रुप नमबर वन, जिन्होंने भी यह sea turtle juice किया है, तो आएजे देखते हैं उनके लिए कार्ट जो है, वो क्या कहते हैं okay, four of cups, two of pentacles, ten of wands, seven of cups, eight of swords, eight of cups, the hangman I hope आपको cards दिख रहे हो, and seven of pentacles, five of pentacles, the chariot and life purpose oracle card से है, creative expression, okay तो जो आपकी personality है, वो कुछ ऐसी personality है, सबसे पहली बात तो यह है कि आप बहुत जादा सोचते हो ठीक है, किसी भी चीज को करने से पहले ना आपकी दिमाग में दो thoughts बार बार गुंगते हैं आप कोई भी चीज को ना, बहुत spontaneously हा नहीं करते हो, पहले बहुत सोच विचार करते हो, kind of no, gloomy वाली feeling ही होती, sad, depressed type वाली जो feeling होती है और कुछ अच्छी चीज़े दिख भी रहे होते हैं तो आप एक बार उन्हें नहीं देखते हो, ठीक है और आप महनती हो, बहुत ज़्यादा महनती हो, कोई भी आपको कुछ चीज बोता है काम करने के लिए तो आप किसी को ना नहीं कहते हो, आप बहुत ज़्यादा responsible हो, बहुत मतलब अपनी responsibilities आपके उपर बहुत ज़्यादा है अगर नहीं भी तो भी आप ऐसे इंसान हो, मतलब लोगों की help करना, लोगों की help करना और चूब इंसान कुछ भी बोलता है आपके लिए तो आप उसे ना नहीं करते हो, उन्ता काम करते हो और ये भी हो सकता है कि आप बहुत responsibilities उठाते हो, बहुत ज़्यादा burden उठाते हो और अब बात करूं की ऐसी क्या चीज़े हैं जो आपको नुकसान पहुचा रही है, ऐसी क्या आदते हैं जो आपको नुकसान पहुचा रही है, आपको successful नहीं होने देरी तो सबसे पहली बात, आपका kind of ना, हर चीज़ को देखने का एक positive और negative तरीका होता है, तो कभी-कभी आप अपनी life में ना, कुछ अच्छी चीज़े होगती भी होंगी, तो उसका negative चीज़े जो है, आप उन्हें जादा देखते हो, kind of ना, आपके पास choice रहती है, हर इंसान के पास choice रहती है, कुछ अच्छा देखने का, या बुरा देखने का, तो आपके life में, please यार, बुरा मत मानना, ये general reading है, जो भी cards आ रहे हैं, में सिर्फ मेरा first बनता है, वो बताने का, तो जो कम्या, अगर मैं आपको बताऊंगी, अगर आपने उस पर work करके, अगर आप successful ह तो मेरे लिए वो खुशी की बात होगी, उससे बड़ी बात नहीं होगी, खुशी की, तो आप अपनी life में, जो भी चीज होता है, कोई भी चीज गटना गटती है, तो आप उसका negative, जो होता है, negative point of view, वो पहले देखते हो, और कहीं ना कहीं life में, आप trap फील करते हो, आपक समझ में नहीं आता है, तो बहुत जादा confusion वाली feeling आ रही है, यहां पर आपको समझ में नहीं आता कि मैं आगी क्या काम करूं, क्या काम नहीं करूं, आपको आगी का रस्ता होता है, क्या करना चाहिए, क्या सोचना चाहिए, कहां जाना चाहिए, वो kind of नहीं पता पड़ता ह देखें यहां पर औरत के आंख्यों पर भी पढ़ती है हाथ भी बंदे है उसके पास आगी रस्ता है जाने को बट अच्छी उसके इंगेटिव एक्टिटी वज़े से आपके ही एक्टिव एक्टिट्यूड ने आपको रोप के रखा हुआ है आपके ही आप ही अपने आपको बोलते हो कि ये चीजे में ये गलत है ये गलते है हर चीजों में negative देखते हो और दूसरी चीज आप चीजों से जल्दी बोर हो जाते हो या फिर चीजों को बीच में ही छोड देते हो कोई भी काम अगर आप शायद कर रहे होंगे कहीं न कहीं न बहुत जलदी आप बोर हो जाते हो और लाइफ में न आपको कहीं न कहीं आप न मून से ज़ादा affected होते हो मतलब न चंदरमा की जो भी position होती हो उससे आप बहुत ज़ादा affected हो और चीजों पे जो work करना चीज़े न hard work dedication से जो काम करते रहना चाहिए वो काम आप कभी-कभी नहीं कर पाते हो kind of ना बोर वाली feeling आजाती है आपको ऐसा feel होता होगा किती बार यार चीजों में मजा निया रहा लाइफ में मजा निया रहा चलो गूमने चलते हैं कुछ ऐसी चीजे ठीक है मतलब चीजों को एकदम से छोड़ देना मतलब सब कुछ अच्छा होते हुए भी ना एकदम से चीजों को छोड़ देना और मना कर देना और kind of sad, depressed, confused यह चीज़े आपके लिए ना negative है यह चीज़े आपको परिशान करती है यह चीज़े आपको आगे बढ़ने नहीं देती और अगर अब मैं बात करूं कि आप ऐसा क्या काम करो जिससे आप successful हो जिससे आप जो चीज़े चाहते हो वो manifest हो तो सबसे पहली बात Ace of Wands का काड़ आया है Ace of Wands is a very powerful card आप जो भी चीज़े सोचते हो ना आपके दिमाग में जो आइडियाज आते हैं या कुछ भी काम होता ना आप उन्हें शुरू करिए मतलब उत्साह से उत्साह से high energy के साथ आप शुरू करिए ठीक है मतलब बहुत जादा ना आपके अंदर जो energy थोड़ी kind of flow रहती है like work spontaneous कहते है ना कि बहुत खुशी के साथ अच्छा चलो मैं आज ये काम करूँगा कुछ ऐसी चीज़े जो होती है ना आप उस उत्साह के साथ आप काम जो है वो start करिए जो भी आप अपनी life में start करते हैं और दूसरी बात ये कि आगर आपने कहें किसी चीजों में invest किया है और वो चीजें जो इन्वेस्ट किया है उनमें जो financial success ना वो इतनी अच्छी नहीं हो रही अगर बाइचंस तो आप उससे देखना छोड़ दिजिए आपने बहुत अगर कुसी चीज पर काम करो किया है या अगर कर रहे हो तो आप don't look at that कि है ना किती बार ऐसा होता है ना कि life में हम चीजें बहुत धीरे-धीरे बढ़ती है हम उन चीजों को देखते रहते हैं और चीजें बहुत धीरे-धीरे बढ़ती है मतलब लैक और हमेना kind of frustrated वाली feeling आती है वो चीज आपके साथ होती है कहीना कहीना कि अंदर patience की जो patience की या फिर जो चीजें आपके लिए ना मतलब जो चीजें hard work आपको pay करना चाहिए वो यह as an advice card आया है तो यह यह बताता है कि don't look at अगर आपकी जो भी चीजे grow हो रही है जिन भी चीजों में आपने महनत करिये आप उनकी तरफ मत देखो let go surrender देखे एक और card आया है the hangman और यह as an advice आया है तो चीजों को जो चीजें अगर आपके लिए work नहीं कर रही न आप उन उस पे बहुत जादा मत सोचिए ठीक है और कहीं न कहीं आपकी financial condition जो है वो अच्छी नहीं है तो यह card बोलता है कि आप थोड़ा सा patience रखो जो चीजे अगर आपके लिए मुझे यहाँ पर money की थोड़ी problem लग रही है तो अगर आपके लिए पैसे की बरकत जादा नहीं हो तो सबसे पहली बात आप चीजों को छोड़ना सीखिए बहुत जादा नहीं सोचना है किसी भी चीज पर और चीजों को सोचना छोड़िए surrender कीजिए और जो भी काम आप start करते हो उना उसे बहुत high उत्सहा से excitement के साथ आप start कीजिए और उस काम को करते रहिए क्योंकि तो कभी-कभी ना आपके emotions ही आपके अंदर बादा बन जाते हैं जो काम आप करते हो start अगर करते भी होंगे बट कहीं न कहीं आपके emotions ना आपका mood swings आपके emotions वही बादा बन जाते हैं और आप चीजों को बीच में छोड़ देते होंगे या kind of this feeling तो advice card यह है कि अगर आप financial problem स जूज रहे हो तो have patience थोड़ा time और निकालो क्योंकि आपके लिए बहुत अच्छी financial conditions होंगी आगी बहुत अच्छी होंगी आप अपने emotions पे आपको control करना है आप जो भी कहते हो उस पे control रखना है अपने emotions पे control रखना है और अपने willpower के साथ, success के साथ, courage के साथ आगे है confidence के साथ आगे बढ़ना है और चीजों को करते रहना है अगर चीजे बीच में workout नहीं कर रही तब भी आप वो काम करते रहो ठीके आपके लिए as an advice आपके जो success के द्वार जो चीज खोलेंगी ना तो वो यह है कि keep doing आप जो काम कर रहे हो आप उन्हें बीच बीच में मत छोड़ो आप वो काम करते रहो अपने emotions पे अपनी सोच पे अपने mindset पे थोड़ा सा थोड़ा सा आपको control करने की ज़रूरत है और यह भी हो सकता है कि यहाँ पे ना creative expression का काड़ा है तो अगर आपके कोई ऐसी hobby है जिससे आप actually ना आपकी vibrations high होती है आपकी energy high होती है तो आप कोई hobby create करो आप कोई hobby करो और hobby में अपना मन लगाओ अपने आपको busy रखो ठीक है क्योंकि आप बहुत ज़्यादा सोचते हो और kind of negative attitude है और आपको चीजों को छोड़ने की जरूरत है patience की जरूरत है जिन चीजों पे आप काम कर रहो उन चीजों पे से काम करते रहो कितनी ब मिलते हैं तो आपके लिए सर्फ advice यह है keep going keep going keep going चितने negativity आती है आपके आसपास जितने भी दो राये दो तीन चीज दो तीन चार पांच चीजे आती है options आते हैं आपको उसमें से सही चुनना है negativity को नहीं चुनना है आगे बढ़ना है confidence से आगे बढ़ना है छोड़ चीजों को छोड़के नहीं जाना है So guys यह थी group number one sea turtle की reading I hope आपके साथ मेरी reading resonate करी हो जिसकी मैं pray करती हूँ और अगर करी हो तो please subscribe my channel and like my video thank you for listening bye bye Okay जिन्होंने भी group number two यह whale choose करी है तो देखते हैं उनके लिए readings जो है क्या कहते है कार्ड जो है वो क्या कहते है Okay the hierophant वाव Seven of swords, five of wands and wheel of fortune Knight of swords, the tower Three of cups Leadership Light and love Okay let's see आपके लिए कार्ड जो है वो क्या शो करते हैं Group number two जिन्होंने भी यह whale choose करी है तो उनके लिए कार्ड कुछ ऐसा बोलते हैं कि सबसे पहली बात आप वो लोग हो आपके अंदरना spirituality बहुत जादा है आप लोगों को सही advice देते हो आप kind of mentor हो यह हो सकता है कि आप teaching field में हो education field में हो लोगों को ना अब मतलब आपकी personality ऐसी है कि लोग आपके पास आते हैं जब भी कभी problem में होते हैं आपकी image आपकी personality is like kind of professor type में बनलब लाइक वेरी मिच्यूर वेरी मिच्यूर और बहुत ही गंबीर और जिसे ना यूनिवर्स की समझ है कि यूनिवर्स के यूनिवर्सल लॉज जो है वो कैसे काम करते हैं आप बहुत ज्यादा आपके जो गुरू है ना जो गुरू जुपिटर आपका बहुत स्ट्रॉंग है ठीक है आपका जुपिटर बहुत स्ट्रॉंग है इसलिए आप लोगों को बहुत अच्छी advice दे सकते हो और यह लगता है आप सजिटिरियस भी हो सकते हो या फिर जो सजिटिरिस आपकी लाइफ में ना आपकी चार्ट में प्रोमिनेंट हो सकता है और आप हो काफी strong person हो you are a very strong person ठीक है यह भी हो सकता है कि आप occult science में हो कोई भी ऐसे spiritual या psychology या मतलब लोगों को counselling करना counselor, advice देना और कोई भी ऐसे चीज ना आप इन चीजों में हो सकते हो ठीक है और spirituality में spirituality और mentor, guru यह image है ठीक है और अगर मैं बात करूँ कि ऐसा क्या चीज़े हैं जो आपकी success में hurdles create करती है तो सबसे बड़ी बात आपका गुसा आपका गुसा आपको आपका आपकी life में सरफ आपका गुसा ही है जो आपके लिए negative है मतलब आपकी success में आपको hurdles create करता है आपका गुसा और लोगों से ना आप जब भी कभी लोगों के साथ आपकी fights हो जाती होंगी और kind of जब जब आपको गुसा आता होगा ना तब गुसा आपको बहुत ज़्यादा हाई है प्लीस यार गुरा मतमाना इस और जब जब रीडिंग so this may or may not be but I hope it resonates with you so हो सकता है कि आपका गुसा जो है वो kind of बहुत ज़्यादा है और यह हो सकता है कि आप कि आपको कुछ लोग ना कभी-कभी manipulate करते होंगे या फिर manipulate करते होंगे या kind of tricky जो nature होता न आपके साथ खेलते होंगे maybe मतलब तो आपको क्या वो जो politics होते हैं आपको politics समझ भी नहीं आती है लोगों की conspiracies politics किते लोग ऐसे होते हैं जो बहुत sweet sweet bowl के अपना काम निकाल लेते हैं तो आप उन लोगों में से बिल्कुल नहीं हो ठीक है आपको ये चीज़े नहीं आती है बट अगर आप क्योंकि आप मुपे बोलने वाले लोग हो तो आपको लोग कही ना कही ना मितला कही ना कही cheating, betrayal या ऐसी चीज़े अगर होती होंगी conspiracy का शिकार, politics का शिकार क्योंकि सचे लोग सफी जादा फस्ते हैं तो आपके साथ ये चीज़े हो सकती है ठीक है अब मैं बात करूँ कि आप ऐसा क्या काम करो जो आपके लिए ना benefit हो तो listen सबसे first advice first and बहुत important advice ये कि आप जो spiritual होना आपके अंदर जो inner जो power है जो भी जो भी मैंद लाइक जो भी आपकी spirituality है वो ही आपकी ताकत है आपकी spirituality आपका बगवान जी के साथ connection आपका चीज़ों को देखने का नजर या आपकी knowledge आपकी knowledge, आपका wisdom वो आपकी ताकत है ठीक है use that औके और आपका aggression अगर आप लोगों के साथ लड़ाई ना करके अगर आप अपनी चीज़ों में और अपने काम में अपने प्रोजेक्ट में आप अपना वो aggression वो energy आप डाले तो आपके लिए success बहुत जल्दी आपके manifest होंगी ठीक है तो सबसे पहली बात आपकी spirituality आपका ताकत है आपका aggression आपके Mars जो है ना मंगल मंगल और जुपिटर आपकी चार्ट में बहुत जादा स्ट्रॉंग है ठीक है तो use that जुपिटर की energy मंगल की energy को use करो अभी शायद जुपिटर और मंगल जो है वो Sagittarius में मतलब अभी आप बहुत जादा बहुत जादा strong और powerful फील करते होंगे और दूसरी बात ये कि कहीं ना कहीं आप क्योंकि आपके लोगों के साथ जगड़े जादा होते हैं तो आपको लोगों के साथ मिलना बैठना है लोगों के साथ बातचीत करनी है लोगों के साथ celebrate करना है मतलब लोगों के साथ आपका meal जो लेना वो और अच्छा करना है उसको और अच्छा करने की जरूरत है ठीक है आपके अंदर leadership quality तो है बहुत अच्छी quality है बट आप ऐसी divine soul हो ना आपका जो purpose है दिखिये यौर पर्पस आपको दिख रहा है हो यौर पर्पस इस तो ब्रिंग divine healing light and love to this world तो आप heal करने के लिए बने हो आप लोगों को मदद करने के लिए बने हो लोगों को help करने के लिए बने हो आपका जो purpose है वो इसी से related है teaching से, education से, healing से spirituality, counseling से तो आपके अंदर बहुत जादा energy है आप उस energy को constructively use कीजिए लोगों के साथ मिल जोल बढ़ाईए थोड़े से fights, aggression और conspiracies, cheating इन सब चीजों से आपको बचना है ठीक है बहुत short message था इस group में और बहुत ही clear cut message था so guys ये थी group number two वेल वालों की reading I hope आपके साथ मेरी reading resonate हुई हो और अगर resonate हुई हो तो please subscribe my channel like my video, thank you for listening bye bye अब देख लेते हैं group number three जिनोंने भी ये tiger juice किया है तो उनके लिए cards जो है the emperor ace of cups okay wow ten of pentacles two of cups queen of wands the judgment let go support and infinite abundance okay आपकी जो परस्नाल्टी है तो आप सबसे पहली बात आप अर्थ साइन हो सकते हो Taurus Virgo और Capricorn ठीक है और right now आप आप ना आपके अदर money making skills जो है ना आप या तो उस पर work कर रहे हो या आपके अदर money making skills है मतलब financially कैसे चीजों पर work करना चाहिए वो चीजे बहुत साथा strong है मतलब आप कही ना कहीं कुछ नया अगर आपने को नया project start किया है अपी फिल्हाल में तो वो project आपको financially बहुत अच्छा पे करने वाला है एक तो यह बात बता दो ठीक है और आपकी जो personality है वो टेस लेक काईड ऑफ ना fixed, stable, commitment, discipline, structure मतलब आप बहुत गंबीर personality हो आपको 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 हवा में बात करना या अवे छोटी मूटी मतलब ना बहुत ज्यादा creative ideas या इन चीजों पे आप ज्यादा ध्यान नहीं देते हो आपको आपको आप you are like very much honest, duty-bounded, responsible, committed मतलब आपको जो चीजे आपके लिए work करती है आप उन पे बहुत अच्छे से मैनत करती हो आप ऐसे लोग हो चो very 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 hard working, बहुत loyal, faithful और पैसो-wise आपको पता है कि पैसे कैसे कमाने चाहिए मतलब पैसे कैसे कमाते हैं आपको पता है you know that one way आपको एक तरीका पता है कि हाँ पैसे इस तरीके से कमाते हैं चहां आपको बहुत financial abundance शायद से मिली है या नहीं मिली बट मिलने वाली है यार this is for sure मतलब यह कार्ड मुझे बहुत rich वाले लोगों का लग रहा है या तो अगर आप अभी तक rich नहीं हुए तो आने वाले future में बहुत rich होने वाले हो ठीक है और लिखे अगर मैं आपके drawbacks की बात करो ना तो drawback यही है कि आपके अंदर जो thoughts कहते है ना thoughts और creative ideas उनकी जगे जो है वो कम है आपकी life में उनकी जगे कम है और कहीं ना कहीं आप उन creative चीजों को उन creative pursuits पे जाता ध्यान नहीं देते हो या फिर मतलब expression कहते है ना मतलब creative expression वो चीजे आपके अंदर थोड़ी सी कम है ठीक है और क्योंकि देखो ace of cups आया है ace of cups negative नेगिटिव के लिए काड़ाया है मतलब like like अगर आपको अपकी life में कोई मतलब प्यार अगर offer होता भी होका ना तो शायद आप express नहीं करते हो बहुत जाधा आप love किसी से भी करते हो ना वो creatively express creatively तो छोड़ो पर अब express ना आप बहुत जाधा बहुत count करते हो ठीक है बट अगर मैं बात करूं कि क्या चीज़े आपको success देंगी क्या चीज़े आपको life में success देंगी तो listen मुझे यहाँ पर लग रहा है कि you are a family oriented person ठीक है आप family traditions culture इन चीज़ों में बहुत विश्वास रखते हो और आपको आपकी family ही आगे support करेगी आपकी family ही आपकी success का wealth का और financial abundance जो कहते है ना उन सब का जो तरीका है वो आपके family में है आपके family में से के साथ share करना generation wise share करना या फिर मतलब आप अपनी family को बहुत प्यार करो love your family अगर आपका कोई partner है अभी तो also love your partner देखो advice के लिए जो cards आए ना वो ये 4 cards है तो ये वाला जो card ना ये card दिखाता है कि अगर आपकी कोई partner है तो आप उससे उसे बहुत जादा creative बहुत जादा bond intense bond share करते हो बट आप अपना दिल उनसे open नहीं करते हो तो उनके साथ अच्छी से बातचीत करो उन्हें अपनी life में और ज्यादा involve करो और talk to her और अच्छी date पे जाओ मतलब अपनी life में लव लाइफ जो कहते है ना आप money wise बहुत जादा work कर रहे हो तो लव लाइफ आपके शायद ना kind of थोड़ी सी थोड़ी सी ignored feel कर रही है तो आप अपनी love life पे ध्यान दो अपनी partner पे अपनी wife पे अपनी relationship पे जो भी आपका lover है आप उस पर ध्यान दो उसको उसको आप powerful बनाने के अगर आप खुशिश कर सकते हो तो आप करो आपका जोगी partner है जो अगर वो कोई काम करना चाता है लोगों से मिलना जुलना चाता है कोई creatively काम करना चाता है तो आप उसे support करो अपनी love life में आप ज़्यान दोगे तो आपक कुछ ऐसा काम जो आपने बहुत पहले किया और बीच में वो बंद हो गया या तो कि लव लाइफ हो सकती है या फिर कोई भी ऐसी चीज यह था आपको बेटर जादा पता होगा कि ऐसी कौन सी चीज़े जो आपको बीच में ना बीच में वो कहीं रुग गई बट पहले या तो आप अपनी लव लाइफ के पहले बहुत ज़्यान देते थे तो राइट ना आपको अपनी लव लाइफ को और ज़्यादा ग्रो करने की ज़रू थे अपनी फैमिली में प्यार देने की बहुत ज़रू थे अपनी फैमिली में टाइम देने का उनको लव देने का इन infinite abundance बहुत जगे दिखा रहा है यहां पर सारे कार्स बहुत पॉजिटिव हैं देखे टेन अफ पेंटिकल्स and infinite abundance you are fully supported as you devote yourself to your divine life purpose तो आप अगर कोई आपका काम जो भी है जिसमें आपको success मिल रही है financially तो आप उपना time दोगे तो आपको पास पैसा तो बहुत आ रहा है to work on your love life okay उनको support करना उन्हें प्यार करना उनकी problem समझना और अपनी wealth जो है उन पे share करना उनके लिए कुछ काम करना उन्हें गिफ्ट देना अगर आप ऐसी चीज़े करोगी ना आप अपनी life में अपनी life partner को कहते है ना कि हमारा life partner भी गुरू होता है या शुक्र होता है तो आप उन्हें खुश कीजिए तो आपका जो किस्मत का दरवाजा है ना वो खुलेगा ठीक है यू आर वर्किंग हाद यू रवरी डिसिप्लेंड मैं ठीक है बहुत अच्छा काम कर आपके हाई मोरल्स है हाई अथिक से बहुत अच्छी से काम करते हो ठीक है बस आपको अपकी लव लाइफ पे आपके पार्टनर पे इवन यार मदर मदर फामली भाई बहन उनको प्या का रस्ता है वो और बहतर बने सो गाइस यह थी ग्रूप नंबर थ्री इन टाइगर वालो की रीडिंग आपके साथ मेरी रीडिंग रेजोनेट हुई हो और अगर रेजोनेट हुई हो तो प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल लाइक मैं वीडियो थांक यू फॉर लिसनिंग बबाई देख लेने ग्रूप नंबर फॉर जिजाने भी गोल्ड फिश चूस करी है तो उनके लिए कार्ड जो है वो क्या कहते हैं अगे पास असा थैरो जिसमें नाइन वांस दो बार आगे थे तो नाइन फॉर यहां पर बहुत जबदा स्ट्रॉंग एनरजी है अगे लिए अगे लिए जो कार्ड बहुत पर आगे लिए जो कार्ड वो क्या कहते हैं Group number 4 जिन्होंने भी गोल्ड फिश्ट चुज करी है तो सबसे पहली बात आप बहुत इनोसेंट सोल हो ठीक है You are very innocent soul और आप blessed हो आप protected हो by angels लैक You are like ऐसे ना कहते ना कि कुछ जो भूले लोग होते हैं वो उनकी भगवान सुनते हैं तो आप kind of ना उन लोगों के में से हो ठीक है और यह हो सकता है कि अभी आप लव आपका ना लव बहुत ज़्यादा होते हैं ना अपनी लाइफ में कोई ऐसी स्टेज होती है जिसमें लव बहुत ज़्यादा एक्टिवेट रहता है या हम बहुत ज़्यादा लव में होते हैं तो हो सकता है कि अभी आप बहुत ज़्यादा intense bond share करते होंगे अपने partner के साथ अगर आपका partner है और otherwise आप बहुत ज़्यादा innocent हो हर इंसान को आप अपना मानते हो हर इंसान को आप अपना मानते हो और आपके लिए जो चीजे नेगिटिव हैं, आपके लिए जो ऐसी चीजे हैं, जो आपके हर्ड़ ग्रेट ग्रेट कर रहे हैं, तो सबसे पहली बात, समवन आपकी आसपास के लोगों में से न कोई इंसान आपको नीचे करना जाता है मतलब कोई इंसान आपका बुरा जाता है अब यार यहां पर यह बहुत ज़दा स्ट्रॉंग मेसेज आ रहा है ठीक है, however it is a general बट यहां पर ऐसा है कि आपकी लाइफ के आसपास कोई आपके पीछे है जो आपको सक्सेस नहीं देखना जाता है मैंने यह बाकी में शायद ना बोला हूँ बट आपके यहां पर ज्यादा स्ट्रॉंग फीलिंग आ रही है क्योंकि देखिए है यहां पर फाइवा स्वार्ड की है तो समवन आप बहुत सदा या तो कॉंस्पिरेसी पॉलिटिक्स का शिकार होते हो और लोग आपसे ना काइंड ओफ जैलिस जैलिस और यह भी है कि आपको ना आपको फियर आपका जो फियर है ना ड्रीम्स इंट्यूशन कहीं अगे आपको बुरे सपने आते हैं आपको सपने आपके कुछ डरामने आते होंगे या फिर आपका जो काइंड ओफ मन का जो डर है ना आपके लिए जो ब्लॉकेज का काम कर रहे है वह है आपका मन का डर और आपके आसपास के लोग ठीक है आपका बंद का डर आप कुछ चीजों पर काम कर रहे हो और कुछ लोग आपकी टांग खीशने में लगे वे हैं ठीके या फिर आपको नजर लग जाती है या फिर लोग आपका अच्छा नहीं चाते हैं देखिए या आदमी कितनी महनत कर रहा है फिर भी कितना टायर्ड है और ऐसे हर्ट फील कर रहा है तो लोग आपकी लाइफ में ज्यादा बाधा बने वे हैं और आपका इंटर्नल मन का फिर और अगर मैं बात करूं कि ऐसी क्या चीज़ें जो हैं जो आपको सक्सेस तो लिसन आपकी लाइफ जो है ना आपकी लाइफ में अच्छिली सब कुछ बुछ बहुत अच्छा है सब कुछ बहुत अच्छा है अगर आप किसी चीज पर काम कर रहे हो अगर आप किसी जॉब में हो कोई अच्छा सक्सेस पाना चाहते हो कोई एक्जाम में हो या कोई भी ऐसी चीज पर आप जिस पर काम कर रहे हो जिसमें आपके कोई सपने हैं बड़े बड़े या कोई भी फ वो आपका साथ नहीं देते हैं यहां पर भी conspiracy हो रही है यहां पर भी इनसान जो ना इसके छे डंडे इसके अग्यास खड़े में और वो एक डंडे के साथ आगे बढ़ रहा है तो आपको करेज रखना है आपको अपने आप पर विश्वास रखना है करेज अगे बढ़ते ज जाना है जो चीज जो लोग अगर आपके साथ बुरा कर रहे हैं तो वो उनका कर्मा है तो आप तो पॉजिटिव हो आप उन्हें इनोसेंट सो लो ना आपने अपना काम किया है आप करते रहो हला कि आप कहीं ना कहीं टायर्ड हो दुखी हो तो बट आपको इन चीजों से नहीं होना है आपको अपना काम जो वो करते रहना है अगर आप किसी चीज पर लगे वे हो कोई चीज आप अपनी लाफ में मैनिफेस्ट करना चाहते हो और एक चीज यह भी एक कि देखिए कित्ती बार रस उताना लाइफ हमें बहुत को सिखा देती है experiences हमें बहुत को सिखा देते हैं तो आपको king of swords बनना पड़ेगा king of swords मतला like very intelligent कभी-कभी ना भोले होने से life जो है नहीं चलती है कभी-कभी लोगों की साजिशेंज होती है लोगों की intentions जो होती है वो समझने होते हैं लोगों की चालें लोगों की क्या बोलू में इन चीज़ों को न समझना होता है और अपने आपको बचाना होता है यहाँ पर दिखिए आप जब एक बार अपने आपको बचा होगे ना यह तो यह हो सकता है कि आप जो चीज़े चाहते हो जो चीज़े आप करते हो आप बहुत जल्दी लोगों को बोल देते हो जिससे शायद लोग आपसे जलस हो जाते हैं या लोग आपसे नेगेटिव फील करते हैं या नजर लगा देते हैं और आपके लिए हर्डल्स बन जाते हैं और तो आपको आपके लिए अगर जो सक्सेस क परस्ता है आपको थोड़ा सा चलाक बनना पड़ेगा अपने लिए आपको अपने आपको प्रोटेक्ट करना पड़ेगा लोगों की एनरजी से अपने आपको प्रोटेक्ट करना पड़ेगा आप जो भी काम कर रहे हो उसे बहुत सिक्यूर वे में काम करें और अगर आप सिंगल हो तो भी तब भी आपको आपके plans ना बताने की कोई ज़रूरत नहीं है आपकी इच्छा है आपकी जो भी इच्छा है ना वो कुछ कीजी को बताने की ज़रूरत नहीं ठीक है और जो चीजें आपको success देंगी वो है आपको खुद को clever होना पड़ेगा आपको अपने लिए stand लेना पड़ेगा अपने आपको protect करना पड़ेगा और महनत करती रहने पड़ेगी C. आपका जो भी काम है आप उसमें महनत करते रो चाहे आपका कोई साथ दे ना दे यहाँ पर यह इनसान अके लिए ही महनत कर रहा है लोग आपका साथ नहीं देंगे ठीके किती बार ऐसा होता है वो ऐसा इसलिए होता है कि ताकि हम और strong बन सकें तो शायद आपकी जड़नी है ना वो जड़नी कुछ ऐसे ही बनने वाली है ताकि आप और strong बन सको And yes Once अगर आप married हो या फिर आपकी life में ना जब आपकी बीबी आएगा कोई मतलब बीबी आपकी life में आप parent बनोगे तब या फिर आपकी family में कोई birth होगा तब आपका जो किस्मत का दर्वाज है ना वो खुलेगा क्योंकि देखें या फिर दो कार्ड में चिल्डर्ण आए ठीक है So love the children आप बच्चों से प्यार करिये बच्चों को खूब टौफियो बाट दिया करिये उनको हसाया करें और उन्हें खूब प्यार करें क्योंकि या फिर चिल्डर्ण का एक और कार्ड भी है अगर आपके बच्चों को खूश रखना है उनकी इच्छाएं जो होती है वो पूरी करनी है उनको शिकायत नहीं चाहिए आपसे और अगर नहीं भी है तो अगर आपके आसपास के कोई भी निफ्यू नीज जो भी है आप उन्हें खूश कर सकते हैं And one thing अगर आपके पास financially आप अच्छे हो तो डोनेट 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 ठीक है आप डोनेट कर सकते हो अपनी लाइफ में तो आपके लिए जो चीजे हैं वो बेटर बनेंगी आपका लग जो है वो अच्छा होगा आपको financial success मिलेंगी ठीक है और यह कार्ड भी आया है ठीक है So this card shows की अगर आप किसी spirituality में हो तो आप spirituality का सहरा लीजिए क्योंकि आप कहीं न कहीं तो परिशान तो रहते हो ठीक है कहीं न कहीं आपके अंदर inner blockages है fears है dreams, intuition, psychic जो भी कहते हैं न हो तो आप spirituality का जो है वो सहरा लीजिए अपने आपको strong बनाईए अपने आपको protect कीजिए अपने aura को और strong बनाईए अपने aura को और protect कीजिए ठीक है So guys यह थी group number 4 goldfish वालों की reading I hope आपके साथ मेरी reading resonate करे और अगर resonate करे तो please subscribe my channel, like my video Thank you for listening, bye-bye